नमस्कार दोस्तो, मैं हूँ अमरीत और आप देख रहे हैं भवेस और गैने गार्डन दोस्तो आज का वीडियो उन लोगों के लिए है जो अपने कामकार में बहुत ज्यादा व्यास्त है और पोदों के उपर प्रोपर टाइम नहीं दे पाते यानि के पोदों को खाद पानी वगएरा टाइम सिर नहीं दे पाते अपने डूटी की बज़े से मेरा भी कुछ ऐसा ही सिस्टम है मुझे छुट्टी ना के बरबर ही मिलती है और मैं अपने पोदों की प्रोपर केर नहीं कर पाता हूँ तो मैं एक ऐसा तरीका अपनाता हूँ जो मैं काफी टाइम से अपनाता आ रहा हूँ मैं क्या करता हूँ कि जनवरी या फर्वरी के महिने में पोदों को रिपोर्ट कर देता हूँ जैसे ही ये मेरा नीबू का प्लान्ट रिपोर्ट किया हुआ है रिपोर्ट करते टाइम मैं इसकी मिट्टी में कुछ ऐसे एक सिस्टम मिला देता हूँ जिससे की पूरा साल चाहे मैं खाद ना भी दूँ तो भी मेरे पोदे हरे भरे और जिन्दा रहेंगे तो आज मैं आपको वही चीज दिखाने जा रहा हूँ तो गुजारिश करता हूँ कि वीडियो पूरी देखना और अन तक बने रहना क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज्यादा यूसफुल होने वाला है ये मेरा नीबू का प्लांट है गर्मियों में हमने इसके उपर बहुत सारे नीबू हार्वेस्ट किये थे अभी सर्दी का सीजन है तो आप देख सकते हैं कि एक दो नीबू इसके उपर अभी भी लगे ही हुए है तो मैं आज इसी प्लांट को रिपोर्ट करके दिखाऊंगा और वो एक खास चीज इसकी मिट्टी में मिलाऊंगा तो चलिए दोस्तो वीडियो शुरू करते हैं सबसे पहले हम देख लेते हैं कि हमें किस समगरी की जूरत पड़ेगी हमारे पास एक धारदार चाकू होना चाहिए दूसरे नंबर पर हमारे पास कोई फंगी साइट पाउडर होना चाहिए अब फंगी साइट की जगा पर हल्दी का यूज़ भी कर सकते हैं वो हल्दी और्गैनिक फंगी साइट ही है तिसरी चीज हमें चाहिए कीचन वेस्ट से बनी हुई खाद, आपके पास कोई भी खाद हो तो आप वो यूज़ कर सकते हैं अब तिसरी चीज हमें जो चाहिए वो है कीचन से निकलने वाला कच्रा जैसे ये गाजर के कुछ छिलके हैं और कुछ केले के, प्याज के और मटर के छिलके हैं मैं इन्ही को इस्तमाल में लोंगा ये जो मेरा प्लांट है मैं इसको इसी गंबले से निकलूँगा और इसी गंबले में ही शिफ्ट कर दोंगा तो सबसे पहले हमें मिटी को ढीला कर लेना चहिए दोस्तों ध्यान रखना कि आप हाथों की मदद से मिटी को ढीला किजए चाहिए आपके पास कोई प्लास्टी का गंला है चाहिए वो मिट्टी का गंला है चाहिए स्टीमिंट का गंला है एकर आप किसी लोहे की चीज से चाहिए शència को सकता है और आपका नुकसान का है हाथों की मदद से ऐसे हलका हलका मारके चारो तरफ से ये इसकी मिट्टी जो है वो धीली हो जाएगी मिट्टी धीली होने के बाद बड़ी असानी से इसको खींच के बाहर निकाल सकते हैं ये मैंने अपने अपने प्लांट को मिट्टी से बाहर निकाल लिया है तो आप इसकी इसकी रूट देख सकते हैं कितनी जबरदस्त इसकी रूट हुई हुई है यानि कि अगर मैं दो महिने इसको और रिपोर्ट ना करता तो इसमें रूट बाउंडिंग शुरू हो जाते इसलिए यह बेस्ट समय है अपने प्लांट को रिपोर्ट करने का मैं हमेशा इसी समय में ही रिपोर्ट करता हूँ यह कुछ इसमें से लकडिया निकली है जो मैंने प्लांट रिपोर्ट करते सा टाइम इसमें डाले थे तो चलिए अब इसकी 50% में रूट काट दूँगा जो हमारे पास जो चाकू है वो बिलकुल ही तेज धारदार होना चाहिए इस तरह से हम इस 50% रूट को हमने काट दिया है अब बारी आती है यह जो मिट्टी का मिक्षर है मैं वो त्यार करना है हमारे पास जो मिट्टी गमले से निकली है हम उसी का ही इस्तमाल करेंगे सबसे पहले इसके अंदर फंगी साइड मिक्स करेंगे फंगी साइड हमें इसलिए मिक्स करना ह तान जो कोई फंकस बगएरा का अटेक ना हो क्यूंकि अभी बारिज कुछ चल रही है तो इसलिए मैं फंगी साइड इसमें जुरूर मिलाओंगा फंकी साइड मिलाने के बाद मैं इसमें मिलाओंगा घर की बनी हुई किचन कमपोस्ट वो आप अपनी शमता के हिसाब से कितनी भी इसमें एड़ कर सकते हैं यह अपनी kitchen compost एड़ करने के बाद हम इसमें मिलाएंगे जो गजर के चिलके अपके घर में जो भी सब्जेह होती हैं वो सभी के चिलके हमने इसी के अंदर मिक्स कर देने हैं दोस्तों अब बात आती है वो जिस टोपी के लिए मैंने वीडियो बनाया उसी टोपी के बारे में आपको बताने का यह हम कच्छे चलके इसलिए मिला रहे हैं क्योंकि अभी प्लांट की रूट हमने काट दी है जब तक यह रूट थोड़ी सी बड़ी होंगी तब तक यह जो मैं आपको दिखाता हूं कि मैंने पिछले साल अपने गंबले में क्या मिलाया था मैंने इसके बोटम में कुछ लकडी के टुकड़े रखे थे जो कि मैं हर साल रखता हूं तो जैसे ही प्लांट की रूट बड़ी होके बोटम तक पहुंचती है उसी समय यह जो है लकडी व नुक्सका अपनाता हूं मैं जब भी प्लांट को रिपोर्ट करता हूं तो उसके बोटम में कुछ छोटे-छोटे लकडी के टुकड़े जरूर रख देता हूं जैसे अभी यह मेरे पास लकडिया है मेरे पास कुछ पतली-पतली लकडिया किसी भी तरह की लकडी रख सकते तो खाली सिर्फ हम इसको पानी देते रहेंगे अपने प्लांट को, हमें कोई और खाद वगेरा देने की जूरत नहीं है, यह अपने आप ही जो खाद पड़ी है, वो slow release fertilizer है, उसी से ही अपना पोस्टिक तत्वे लेते रहेंगे, और हमारा प्लांट कभी भी बिना खाद की व चैनल को सब्सक्राइब जुरू कर लिजिए, बिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए, बाई बाई